सुन जरा सोन ये सुन जरा आज खामोशियों से आ रही है सदा धड़कनी हैं दिवानी दिल भी कुछ कह रहा तो सीधे सल्मान खान की लव रोमैंटिक मुवी लगी की याद आ जाती है जुसमें लगी बनकर एक खुबसूरत सी अभी नेत्री ने लाखो जवा दिलों का दिल गाजा था। इस फिल्म में स्कूल गॉइंग गर्ल लखी का किरदार निभादेर निभाने वाली अभी नेत्री इतनी खुबसूरत और प्यारी दिखी थी कि लोग आज भी इस फिल्म से उन्हें पल पल याद करते हैं लेकिं दोस्तों कि आपको पता है कि इस फिल्म में ल की मुवी के लिए एक लाई करना ना भूले साल 2005 में फिल्म लकी में लकी नेगी का रोल निभाने वाली अभिनेत्री का नाम असनेहा उल्ला है जिनका जन्म 1987 में ओमान देश के मसकट में हुआ था और इन्होंने मसकट के साथ साथ इंडिया में भी अपनी पढ़ाई कम्प्लीट की है लेकिन अगर बात करें इनकी अक्टिंग करियर के बारे में तो हम बता दें कि जब ये अपनी अजुकेशन कम्प्लीट कर रही थी तब भी इन्होंने एंटर्टेन्मेंट इंडिस्ट्री में कदम रखने की बारे में सूचा और थोड़े बहुत आउडिशन देने के बाद ही साल 2005 की फिल्म लखी नो टाइम फॉर लव में इन्हें दबंग खान सलमान के साथ डब्यू करने का मौका मिला जहां पर ये इस फिल्म में अपनी आक्टिंग की वज़े से लोगों के दिलों में तो कुछ खास जगा नहीं बना पाई मगर हाँ अपनी शकल से तो काफी हद तक इन्होंने बॉलिवुड में लाइम लाइट हासिल कर ही ली थी जिन्हें दर्शक लोग एश्वरे राय की हमशकल समझ कर भाव दे रहे थे इस फिल्म के बाद इन्होंने फिल्म आरियन में काम किया सलमान के भाई सोहेल खान के साथ और फिर इन फिल्मों के बाद ये हिंदी और साउथ की फिल्म बेजुबान एश्क करंट क्लिक वारूद वानम आश्मान भवा में भी दिखाई दी लेकिन अगर बात करें बीती सोला सालों में इनके बदले हुए लुक के बारे में तो हम आपको बता दे फिल्म में जहां ये एक स्कूल गोइंग गर्ल बनकर स्लिम ट्रिमर गमसिन जवान विदाउट मेकब स्कूल ड्रेस पहने काफी डिसेंट लग रही थी साथ ही इनका प्यारा सा हेल स्टाइल और रंग बिरंगी ड्रेस में काफी प्यारी और हसीन दिखी थी मगर अब बात करें आज के बदले हुए लुक के बारे में अब ये 34 साल की उम्र में जीन स्टॉप, सूट सारी, बॉडिकॉन, ड्रेस पहने काफी हॉट नजर आती है और इनका खिल-खिलाता हुआ चेहरा पहले के मुकाबले विद मेकप और विदाउट मेकप जादा हसीन लगता है वही ये पहले के मुकाबले थोड़ी हेल्दी और स्टाइलिश भी नजर आती है वही अगर बात करें इनकी नीजी जिन्दगी के बारे में तो हम आपको बता दे 34 साल की उम्र में अभी तक ये कुवारी हैं क्यूंकि इन्होंने अभी तक किसी से शादी नहीं की है मगर हाँ, इनका अफेर सल्मान खान से कुछ टाइम के लिए चला था मगर आपसी अनबन की वज़े से उनसे ब्रेक अप हो गया उसके बाद से इन्होंने अपने पोस्नल लाइफ पर ध्यान देना शुरू कर दिया इन्होंने अभी भी अपना एक्टिंग करियर जारी रखा हुआ है जहां ये आकरी बार मुवी अन्थानी माया लोने साउथ मुवी में नजर आय थी दोस्तों आपको लखी फिल्म की प्यारी अभी नित्रिश नेहा उल्ला की बेबाग खुबसूर्ती के बारे में क्या कहना है आप अपना जवाब हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरू बताएं साथ ही बड़े परदे से जुड़ी ऐसी और भी तमाम वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें